नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Satyabrat songwriter. हमारे Gana Likho चैनल में सभी दोस्तों का स्वागत है। आज मैं इस वीडियो में लेकर आया हूं देशभक्ति गाना। ऐसा देशभक्ति गाना दोस्तों कि आप बार बार इसे सुनना पसंद करेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको समझाते हैं। हमेशा की तरह इस वीडियो में भी आपको गाकर और पढ़ के समझाएंगे, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल नया गाना है, ठीक है दोस्तों। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए तुरंत, और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बोलना बेल आइकन घंटी दबा दीजिए ऐसे अच्छे अच्छे सॉन्ग फ्री में पाने के लिए, ठीक है। अगर आप स्कूल में पढ़ते हैं तो मेरे इस लिखे हुए गाने को आप जरूर गाइएगा, ठीक है दोस्तों। 15 अगस्त 26 जनवरी में हमेशा मैं बताता रहता हूँ, ठीक है। तो बताना मेरा काम है, ठीक है, तो आप ज़रूर गाइएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मुखड़ा में लिखा गया है, होली ईद दिवाली का त्यौहार मना पाते हैं हम इसलिए, हमारे आर्मी भाई सरहद पर अपने जान की बाजी लगा के रहते हैं इसलिए। तो दोस्तों पहला लाइन दो बार और तीसरा और चौथा लाइन मिला के आपको दो बार गाना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। सच में होली ईद दिवाली त्यौहार हम इसलिए मना पाते हैं क्योंकि हमारे जो आर्मी भाई हैं, फौजी हैं, वो सरहद पर तैनात रहते हैं दुश्मनों से लड़ने के लिए, इसलिए हम लोग अपने अपने जो त्यौहार होते हैं उसको मना पाते हैं अच्छे से, ठीक है। तो चलिए इस गाने को मैं गा कर सुनाता हूँ, मुखड़े को गा कर सुनाता हूँ, फिर अंतरा समझाता हूँ, ठीक है। आप स्कूल में पढ़ते हैं तो ज़रूर गाइएगा। होली ईद दिवाली का त्यौहार मना पाते हैं हम इसलिए, होली ईद दिवाली का त्यौहार मना पाते हैं हम इसलिए, हमारे आर्मी भाई सरहद पर अपने जान की बाजी लगा के रहते हैं इसलिए, हमारे आर्मी भाई सरहद पर अपने जान की बाजी लगा के रहते हैं इसलिए। तो चलिए दोस्तों पहले अंतरे की तरफ बढ़ते हैं। पहले अंतरे में लिखा गया है, बहुत बहुत धन्यवाद देश के सभी सुरक्षा बलों को, हम लोगों की सुरक्षा के लिए ड्यूटी पे तैनात रहते हैं, छोड़ के अपने घरों को। यहाँ तक दो बार गाना पड़ेगा। देश में शांति प्रेम मोहब्बत कायम है इसलिए हमारे आर्मी भाई सरहद पर अपने जान की बाजी लगा के रहते हैं इसलिए, ठीक है। तो जो लिखा गया है देश में शांति प्रेम मोहब्बत का कायम है इसलिए, इस लाइन को आपको दो बार गाना पड़ेगा, ठीक है। उसके नीचे का जो दो लाइन है मिला के आपको दो बार गाना पड़ेगा, ठीक है। समझ में आपको आ गया कि ये अंतरा कितनी बार गाना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको गा कर सुना देता हूँ हमेशा की तरह, ठीक है, ताकि आपको समझ में आए। बहुत बहुत धन्यवाद देश के सभी सुरक्षा बलों को, हम लोगों की सुरक्षा के लिए ड्यूटी पे तैनात रहते हैं छोड़ के अपने घरों को। बहुत बहुत धन्यवाद देश के सभी सुरक्षा बलों को, हम लोगों की सुरक्षा के लिए ड्यूटी पे तैनात रहते हैं छोड़ के अपने घरों को। देश में शांति प्रेम मोहब्बत कायम है इसलिए, देश में शांति प्रेम मोहब्बत कायम है इसलिए हमारे आर्मी भाई सरहद पर अपने जान की बाजी लगा के रहते हैं इसलिए। हमारे आर्मी भाई सरहद पर अपने जान की बाजी लगा के रहते हैं इसलिए। तो चलिए दोस्तों लास्ट अंतरे की तरफ बढ़ते हैं। लास्ट अंतरे में लिखा गया है, जब गुलामी था तब हमारे बच्चे सही से पढ़ लिख नहीं पाते थे, अब आज़ादी है, अब हमारे बच्चे पढ़ लिख के डॉक्टर इंजीनियर देश के सेवक बन जाते हैं। यहाँ तक दो बार गाना पड़ेगा। दोस्तों ने हमारा अधिकार वापस किया है इसलिए, इस लाइन को दो बार गाना पड़ेगा। हमारे आर्मी भाई सरहद पर जी जान से लड़े थे इसलिए, लास्ट लाइन दो बार गाना पड़ेगा। जब गुलामी था तब हमारे बच्चे सही से पढ़ लिख नहीं पाते थे, अब आज़ादी है, अब हमारे बच्चे पढ़ लिख के डॉक्टर इंजीनियर देश के सेवक बन जाते हैं। जब गुलामी था तब हमारे बच्चे सही से पढ़ लिख नहीं पाते थे, अब आज़ादी है, अब हमारे बच्चे पढ़ लिख के डॉक्टर इंजीनियर देश के सेवक बन जाते हैं। दुष्टों ने हमारा अधिकार वापस किया है इसलिए, दुष्टों ने हमारा अधिकार वापस किया है इसलिए, हमारे आर्मी भाई सरहद पर जी जान से लड़े थे इसलिए। हमारे आर्मी भाई सरहद पर जी जान से लड़े थे इसलिए। दोस्तों अगर आपको कोई भी गाना लिखवाना होगा तो हमारे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आज के लिए नमस्कार।